हेलो दोस्तों वेलकम बैक टो और चैनल टेक्रोनिकल मैं हूँ पुश्पेंद्र और आज हम उन्बाक्सिंग करने जा रहे हैं एक स्मार्ट वाच की तरफ से आती है और बहुत ज्यादा डिमांड में है यह वाच तो मैंने भी वाच मंगाई चेक करने के लिए तो चलिए करते हैं सो यह हमारा बॉक्स है इस पे उपर मेंसान है कलर फिट प्रो 3 जो इसका सीरीज नेम है और यह कुछ इंफॉर्मेशन इधर दी गई है और इसके अलामा अगर बात करें इसके फीचर्स की स्प्रसिफिकेशन के तो देखी यह हमारे हैं जो आपका ब्लड ऑक्सीज और अगर इसके प्राइस की बात करें तो इसमें लिखा है listen to noise within ओके और इसका प्राइस कहा में से ने हाँ प्राइस इधर है और इस पे जो प्राइस लिखा हुआ है उसका है five triple nine यह आप देख सकते हो इस पे जो प्राइस लिखा हुआ है five triple nine जबकि अगर आप इसे amazon से मग तो यह open हो रहा है हमारा box yes हो गया और यह उपर कुछ noise का लोगो आपको देखने को मिलता है और यह कुछ भी नहीं है ठीक है इसके नीचे हमें देखने को चीज़ें जो मिलेंगे सो यह जो हमारा पाउच है इसके अंदर आइधिंक वारेंटी वेपर और जो भी चीज़ें होंगी देखते हैं क्या क्या है इसके अंदर सो जल्देली ओपन करते हैं इसे जो बुक है कभी दिन आज देखे जाने वाली बुक वह भी आप देख सकते हों अब आते हैं अपने मेन प्रोटक्ट पर और यह हमारी वाच और इसका चार्जर भी आइधिंक निकल जाए जल्दी हां ओके यह केबल है पीशे और यह इस पर कुछ लिखा हुआ है फंक्शन यह यह भी और फटाफट खुल जाए लिल्दी यल्दी हूं ओके सो मैगनेटिक लॉक वाली है यह यह जो है ना यह मैगनेटिक लॉक्स होते हैं तो आप इनको जैसे आपका माई बैंड होता वैसे चार्ज नहीं करना पड़ता निकाल यह सब चीज़ है तो इनको पीछे स और यह सिलिकॉन का इंग बैंड उन्होंने यूज किया है ऐसा ही कुछ मेरे पुरानी वाच में भी मुझे देखने को मिला था आगे बताओंगा मैं आपको में भी कंपेर करूंगा तो और यह जो वाच है इसका जो वेट अगर में वेट की बात करूं तो बहुत जादा है aADOT SE वहां से आप चार्ज कर सकते हैं एंडले के चार्ज करने के लिए आपको बस बस ही जो मैगनीटी का चारज कर्गार से वहार रख देना है सो यह देखे हमारी जो watch है यह charge होने लगी है आप यह आवाज सुन सकते हों तो charge करने के बार जब मैंने इसे plugout किया तो कुछ इस तरह से ये आवाज कर रही है और यह first time नहीं है कई बार मैंने try किया और उसके बार मैं यह video shoot कर रहा हूं तो कुछ इस तरह का इसमें issue देखने को मिल रहा है मुझे और जैसे ही मैं इसे plug से निकाल रहा हूं वैसे यह switch off हो जा रही है तो इसका मतलब है maybe यह defective piece है तो मुझे इसे replace करना होगा तो देखें यह हमारी watch है अब इसे मैंने एक बार start कर दिया है तो हाँ आपकी जनगारी के लिए बता दू कि जो वीडियो भी आपने देखा उसमें जो watch हमने unbox की थी उसमें हमें issue आया था तो हमने उस watch को फिर से replace किया और replace कर गया जब हमने दुबारा मगाया तो आप देखें यह watch जो है चार्जर से plug-out कर रहे हो वो बंद हो जा रही है तो आप उसे replace कर तो रिप्लेसर के आप फिर से order कर लो जिसे इसे मैंने current time में इसे मैंने iOS से connect किया हुआ है Apple device से अपने तो अगर मैं इसे उपर स्क्रॉल करने की बात करूं तो यह देखें इसमें आपका notification दिखाता है और अगर मैं इस तरफ बात करूँ तो इस तरफ आपका जो iPhone का है ये सारी चीजह देखाता है बर यह देखें तो यह आपका जो एपका Um और अगरा बात करें नीचे की तरफ यह देखिए यह देख। यह दिखिए यह 197 यह आपका ब्राइटनेस अजय रही है सबसे लौ ब्राइटनेस इसी मिढियम है। यह हाई तो यह सब में बात करें इसमें क्या है आपको तो जैसा भी देखिए आप इसकी बैटरी 58% दिखा रहा है और इसका ब्लूडूथ करेक्टेड है चलिए बात करते हैं और इसके फंक्शन कहां चाहते हो तो इनमें किधर भी स्क्रॉल करने से आपको फंक्शन नहीं मिलेंगे तो अगर आपको इसके मे कारे में बूलूं तो काफी अच्छा डिजाइन है जिसे एक हार्ट रेट है आपका तो यह देखिए 79 दिखा रहा है अपना और अगर बात करों स्ट्रेस लेवल की तो यह आपका स्ट्रेस लेवल है मिजरिंग कर रहा है और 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 भी ऑप्शन यह देखिए जैसे आपका यह देखिए और अगर बात करूं मैं सेटिंग में जाकर तो मैं आपको सेटिंग दिखा देता हूं यह देखिए रिस्ट वेक रियल टाइम हाट रेट डूनाट डिस्टर्ब वाच फेसे ब्राइटनेस पावर और रिस्टार्ट रिसेट अबाउट तो अगर मैं ब्राइटनेस लेवल क्या है ब्राइटनेस कंट्रूल कितने सेकंड के लिए है तो जिसके यह आपका यह देखिए तो यह 15 sec 20 सेकंड तक जाता है है maximum तो इससे चलिए मैं 15 seconds फिर से सेट कर देता हूं तो कुछ इस तरह आप देखिए सेट कर सकते हैं यह से यह सट हो गया अगर ब्राइटनिस लिवल पर आप जाते हैं तो यह देखिए वन दिखा रहा है टू हो गया यह देखिए थ्री और यह वापस आपका यह देखिए वापस बन हो गया और फीचर्स के अगर बात करें सेटिंग में तो वाच फेसे भी हैं आप देख सकते हैं आप जैसे अपको कुछ इसका यूई देखने को मिलता है सो अगर मैं कहूं तो मैं काफी अच्छा लगा इसका यूई देखिए रिकॉर्ट्स भी पड़े हुए अगर आप यहां पर जाहिए यह देखिए आपकी जो भी आपने वॉक किया जो भी चीज़ें की उनके रिकॉर्ट्स पड़े हुए है और अगर क्वालिटी की बात कर लाने वाला हूँ इस वाच के साथ देखिए यह मेरी पुरानी वाच है जिसे मैं यूज कर रहा हूँ लगबग 2-3 यूर्स हो गया मुझे इसे यूज करते वे और अगर मैं बात करूं इस वाच में तो इस वाच में बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो इस वाच में आपक और यह उसलिए पर सकते हो अगले वीडियो के लिए आप चलिए बात करते हैं कि इस वाच का जो आपका प्ली केसं है वो कहा सा है सो कि के यह हमारा है इसका application noise fit के नाम से आता है और यह हमारा देखे यह connected है पूरा का पूरा तो काफी यह काफी सारे feature आपको देखिने को मिलते हैं यहां भी यह देखें काफी सारे feature आपको मिलते हैं समरी शॉप activity watch faces चलिए watch faces अगर देखें हम यहां पर सो यह देखें कस्टम भी है इलस्ट्रेशन भी है मिनिमल इनलोग जियोमेटरी स्पूर्ट्स नैचर देन मीनिमल डिजिटल देन जोडियोग प्राइड प्लानेट एंड स्पेसेज काल्कुलेटर ओलंपियंस और इंडिपिंडेंस बहुत सारा आपको आपको उप्शन मिल ज और लगभग वन वीक के असपास मैं इसे यूज कर चुका हूं जब मैं यह वीडियो शूट कर रहा हूं तो अभी तक का मेरा एक्स्पिरेंस काफी अच्छा रहा है इसके अलामा आकर मैं इसके बैटरी की देखिया बात करूं तो इसे लगभग 5-7 डेज आप सिंगल चार होंगा आप लोगों के लिए तो अब अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो प्रीज वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें फिर मिलते हैं अगले किसी वीडियो में तब तक के लिए बाए बाए टेक क्यार